तो गुड इवनिंग फ्रेंड्स, हाँ जी गुड इवनिंग, गुड इवनिंग सभी को गुड इवनिंग। तो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube channel total learning पे। तो फ्रेंड्स आज हम लोग क्या करने वाले हैं, paramedical के एंट्रेंस एग्जाम के लिए हिंदी से VVI क्वेश्चंस को करने वाले हैं, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को करने वाले हैं। तो आप सभी लोग जल्दी से लाइव जुड़ जाइए, हाँ जी, और फटाफट आप सभी लोग इस वीडियो को शेयर कर दो ताकि जितने भी विद्यार्थी लोग छूट रहे हैं वो लोग इस लाइव सेशन में ज्वाइन हो जाए और हिंदी के क्वेश्चंस का आनंद उठाएं। और आप सभी को बता दूं दोस्तों, जो लोग हमारे साथ नए हैं वो लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑल कर ले। और प्रतिदिन आठ बजे, ठीक है, प्रतिदिन आठ बजे शाम में आपको इसी टाइम क्लासेस मिलती है, तो आप सभी लोग इस टाइम में ज़रूर ज्वाइन होइएगा। और फ्री वाला टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है, आपको वहाँ पे टेलीग्राम ज्वाइन करिएगा, सर्च करिएगा Total Learning, तो वो आ जाएगा। बहुत सारे विद्यार्थी लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं, तो आप लोग अभी तक से नहीं जुड़े हुए तो जल्दी से जा करके सर्च करके जुड़ जाओ, यहाँ पे आपको बेनिफिट मिलते रहेगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। हाँ जी, क्वेश्चन नंबर वन आपके स्क्रीन पे आ रहा है, फटाफट आप सभी लोग आंसर भी करिएगा। जि, जिसका आंसर पता रहे कमेंट करिए, नहीं पता रहे फिर भी कमेंट करिए, गलत ही होगा लेकिन सीखेंगे। चलिए जी, क्वेश्चन नंबर वन आपके स्क्रीन पे है, प्रत्यय शब्द में सही उपसर्ग चयन कीजिए। देखिए, हाँ जी, क्वेश्चन नंबर वन का आंसर करिए आप सभी लोग, प्रत्यय शब्द में सही उपसर्ग का चयन कीजिए। ऑप्शन नंबर ए है प्र, ऑप्शन नंबर बी है प्रति, ऑप्शन नंबर सी है पर, ऑप्शन नंबर डी है परि। क्या होगा राइट आंसर, जल्दी से बताइए तो। हाँ जी, क्या होगा दोस्तों, बहुत अच्छा। हाँ जी, क्या हो जाएगा इसका, हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर क्या होगा, प्रत्यय। हाँ जी, प्रति हो जाएगा, ठीक है, प्रति जोड़ अय लिखेगा ना, अय, ठीक है, ये क्या देगा, प्रति जोड़ अय, तो क्या हो जाएगा, प्रत्यय हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या उपसर्ग आ गया हमारे पास, प्रति आ गया, याद रखिएगा, ठीक है। हाँ जी, ऑप्शन नंबर बी वाले का राइट है प्रति, ठीक है, याद रखिएगा दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दो आ रहा है, कहता है पवर्ग का उच्चारण, पवर्ग का उच्चारण मुंह के किस भाग से होता है? यानी कि जो हम लोग पवर्ग बोल रहे हैं वो कौन सा भाग से निकल रहा है? ऑप्शन नंबर ए है कंठ वाला से, ऑप्शन नंबर बी है मूर्धा से, ऑप्शन नंबर सी है ओष्ठ से, ऑप्शन नंबर डी है तालु से। किस अंग को दोस्तों पवर्ग जो शब्द है वो छू रहा है?
हाँ जी, तो देखिएगा सभी लोग, हाँ जी सभी लोग मिलाते चलिएगा दोस्तों। पवर्ग जो है वह उच्चारण मुंह के ओष्ठ भाग से हो रहा है, ठीक है। आप लोग पवर्ग का उच्चारण करेंगे तो ओष्ठ जो है ना, ओठ का ज़्यादा काम होगा, पवर्ग, ठीक है, पवर्ग ओठ का ज़्यादा काम होगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ओट्स हो जाएगा। अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर तीन आपके स्क्रीन पे आगे कहता है मुनिंद्र का संधि विच्छेद करें। देखिए मुनिंद्र का संधि विच्छेद कौन सा राइट होगा? ऑप्शन नंबर ए मुनि जोड़ इंद्र, ऑप्शन बी है मुनि जोड़ बड़की ई वाला इंद्र, ऑप्शन नंबर सी है मुनिंद्र मुनि जोड़ इंद्र, और ऑप्शन नंबर डी है मुनि जोड़ इंद्र। कौन सा राइट होगा? हाँ देख, सही से देखिए पहले और फिर उसके बाद उत्तर करिए, भले ही लेट से होगा मगर सही उत्तर होगा, सटीक होगा। हाँ, समय की पाबंदी रहेगी आपके एग्जाम में, तो आपको भी ध्यान रखना है कि एग्ज़ाम में समय का ज़रूर पालन करें, जो समय दिया हुआ है उसी के अनुसार आप लोग काम करने की कोशिश करो। ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे तो समय अपने आप आपके साथ आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए मुनिंद्र का जो संधि विच्छेद हो जाएगा दोस्तों, हाँ जी सभी लोग ऑप्शन नंबर ए बता रहे हो, हाँ जी बहुत सारे विद्यार्थी लोग ये बता रहे हैं, हाँ जी ए ही होगा, मुनि जोड़ इंद्र, ठीक है। मुनि कैसे लिखाएगा तो कुछ इस तरीके से लिखाएगा और इंद्र कुछ इस तरीके से लिखाएगा। अगर दोनों का योग कर देते हैं यानी कि संधि कर देंगे तो क्या हो जाएगा, मुनिंद्र ये वाला, ठीक है, याद रखिएगा। बहुत अच्छा जी हाँ जी ऑप्शन नंबर ए वाले का राइट है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर यहाँ पे कहता है हलवाई का स्त्रीलिंग होगा। देखिए इस टाइप के क्वेश्चन पूछते हैं paramedical में, अब बहुत विद्यार्थी लोग फंस भी जाते हैं और कुछ कुछ विद्यार्थी लोग नंबर ले लेते हैं तो उनका एडमिशन भी हो जाता है, जो फंस जाते हैं वो पीछे हो जाते हैं। तो यहाँ पे फंसना नहीं है। कहता है हलवाई का स्त्रीलिंग क्या, ऑप्शन नंबर ए हलवाइन, हलवाइन, हलवाइन और डी कहता है हलवानी। क्या होगा, आप सभी लोग उत्तर करके बताइए जल्दी से। ये सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का हमारे चैनल पे सीरीज चल रहा है और बहुत जल्द आप सभी का मैथ्स का देखिए फॉर्म, फॉर्म आ गया ना, फॉर्म जैसे ही रिलीज कर दिया ना आपका देखिए पढ़ाने का रूटीन ही चेंज हो जाएगा एकदम। इतना बेस्ट तैयारी Total Learning पे कराया जाएगा कि आप लोग सोच भी नहीं सकते हो, बशर्ते आपको हमारे चैनल के साथ रेगुलर रहना पड़ेगा। चलिए जी, हलवाई का स्त्रीलिंग क्या होगा, यहाँ पे ये क्वेश्चन उठता है, तो सभी लोग मिलाते चलिएगा आंसर, है ना, सभी लोग मिलाते चलेंगे, क्या होगा। हाँ जी, तो चलिए दोस्तों, हाँ जी ऑप्शन नंबर बी वाले का राइट है हलवाइन, ठीक है, छोटकी ई का उच्चारण होगा यहाँ पे, छोटकी ई लगेगा, तो हलवाई का क्या हो जाएगा जी, हलवाइन, याद रखिएगा ना। चलिए जिनको नहीं याद है वो लोग याद कर लेंगे, और जो लोग बी बता रहे हो ना बहुत अच्छा उनका राइट है।
चलिए जी, क्वेश्चन नंबर फाइव यहाँ पे आ चुका है, कहता है स्त्रीलिंग शब्द का चयन कीजिए। देखिए ऑप्शन नंबर ए संविधान, ऑप्शन नंबर बी है सांसद, ऑप्शन नंबर सी संगठन, ऑप्शन नंबर डी है सिंदूर। कौन सा दोस्तों इस ऑप्शन में स्त्रीलिंग शब्द है, जल्दी से बताइए। तो चलिए देखिए यहाँ पे मिलाइएगा आप सभी लोग, जो स्त्रीलिंग शब्द है ना दोस्तों, वो स्त्रीलिंग शब्द कौन है, तो वो है संसद, ठीक है। सांसद शब्द एक स्त्रीलिंग है। अब आपको इसमें से कौन सा ऐसा जो वर्ड है उसको क्या करिए आप सब लोग वाक्य में कन्वर्ट करो। जैसे कि संगठन का वाक्य बनाओ, सिंदूर का बनाओ, संसद का बनाओ, संविधान का, और जिसमें यदि स्त्रीलिंग शब्द उच्चारण लगे कि नहीं स्त्रीलिंग हो रहा है तो वो स्त्रीलिंग शब्द हो जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी जो बता रहे हैं उनका राइट है, स्त्रीलिंग शब्द इसमें से कौन है, संसद, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स यहाँ पे कहता है लिफाफा शब्द है, जो लिफाफा हम लोग यूज करते हैं शादी उदी का, शादी वगैरह में देने, पैसा देने के लिए जो लिफाफा कहते हैं कि लिफाफा हमको चाहिए, दुकान में जाते हैं कि लिफाफा दीजिए, तो वो कौन सा भाषा है? ऑप्शन नंबर ए है अरबी, या बी कहता है फारसी, सी कहता है हिंदी, ऑप्शन नंबर डी कहता है संस्कृत। लिफाफा कैसा है जल्दी से बताइए तो। हाँ जी, तो चलिए दोस्तों यहाँ पे देखिएगा आप सभी लोग, हाँ जी, जो लोग ऑप्शन नंबर ए बता रहे हो ना उनका राइट है, बहुत अच्छा। क्या हो जाएगा, अरबी भाषा है लिफाफा, लिफाफा को अरब में यूज किया जाता है और यह भाषा अरबी कहलाता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो बता रहे हैं जी उनका राइट है, बहुत अच्छा। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर दोस्तों, थोड़ा सा फास्ट ही रखेंगे आज की क्लास को। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन कहता है सम जोड़ सार शब्द में संधि निर्देश कीजिए, यानी कि सम जोड़ सार मिल करके संधि करके वो कौन सा शब्द बनाएगा या किस संधि का होगा। ऑप्शन नंबर ए है स्वर संधि, ऑप्शन नंबर बी है व्यंजन संधि, ऑप्शन नंबर सी है विसर्ग संधि, ऑप्शन नंबर डी है दीर्घ संधि। देखिए इस तरीके के क्वेश्चन को आपको कैसे बनाना है मैं ये बताऊंगा ट्रिक। पहले आप सभी लोग आंसर करके बता दो कि क्या होगा राइट आंसर। तो चलिए यहाँ पे आप सभी लोग देखिए मिलाते चलिएगा सभी लोग, ठीक है। यहाँ पे जो इसका राइट आंसर हो जाएगा ना दोस्तों वो क्या होगा, वो व्यंजन संधि होगा, ठीक है। क्या होगा, व्यंजन संधि, यानी कि ऑप्शन नंबर बी जो बता रहे हैं जी बहुत अच्छा उनका राइट है। देखिए अब व्यंजन संधि कैसे हो गया सर, आप कैसे मार दिए। देखिए हलंत दिख रहा है ना आपको सम में, तो जहां पे आपको हलंत दिखे सीधा व्यंजन संधि मार दो, ठीक है। और जहां पे आपको स्वर संधि दिखे वहां पे आप स्वर, जहां पे आपको स्वर दिखे, जैसे स्वर में दिखाने के लिए मैं कोशिश करूंगा, आ, पे जोर अन, ठीक है। तो यहाँ पे पे है ना, ए आ गया ना, जोर अ, तो ए क्या हमारा स्वर संधि, स्वर्ण है जी, या स्वर किसको कहते हैं, तो स्वर संधि में यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। उसी तरीके से यदि आपको विसर्ग रहेगा तो विसर्ग संधि माना दीर्घ संधि इसी का ब्रांच है जी, ठीक है, स्वर संधि का ही दीर्घ संधि ब्रांच है, तो याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं जी, क्वेश्चन नंबर एट कहता है गुल्लर का फूल होना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा। देखिए गुल्लर का फूल होना मुहावरे का सही अर्थ क्या, ऑप्शन नंबर ए है खूब लाभ होना, ऑप्शन नंबर बी अधिक प्यारा होना, ऑप्शन नंबर सी है भाग जाना, ऑप्शन नंबर डी है लापता होना। क्या होगा राइट आंसर? बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन का सीरीज चल रहा है और आई होप आप सभी लोगों को मजा आ रहा होगा दोस्तों क्वेश्चन देख करके, ठीक है। हाँ जी, देखिए क्वेश्चन पढ़िए, ऑप्शन पढ़िए, फिर उसके बाद दिमाग लगाना शुरू कर दीजिए। बहुत ही आसान सवाल है दोस्तों और बहुत विद्यार्थियों को कंफ्यूजन भी हो रहा होगा। तो चलिए हम इस कंफ्यूजन को दूर करते हैं, यहाँ पे आंसर देते हैं, आप सभी लोग मिलाइएगा जी। हाँ जी, गुल्लर का फूल होना, देखिए आप सभी लोग बड़े बुजुर्ग से सुने होंगे कि गुल्लर का फूल जल्दी किसी को नहीं मिलता है, या आप लोगों ने भी देखा होगा गुल्लर के पेड़ में कभी भी फूल को नहीं देखा होगा, ठीक है, कभी भी नहीं देखा होगा अभी तक से, मुझे अनुमान है, ठीक है, मुझे विश्वास है कि आपने गुल्लर के पेड़ में गुल्लर को तो देखा होगा लेकिन उसका फूल को अभी तक से नहीं देखा होगा। देखिए वो फूल का मतलब है ना कि वो फूल जल्दी मिलता ही नहीं है, क्या है, वो फूल जल्दी किसी को भी नहीं मिलता है। तो आपसे लोग समझ रहे हो, नहीं मिलता यानी कि यहाँ पे नहीं मिलने का मतलब लापता होना, यानी कि गुल्लर का फूल होना यानी कि लापता होना, गुल्लर के फूल जल्दी मिलवे नहीं करता है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे क्या हो जाएगा, ला, लापता होना राइट हो जाएगा। हाँ जी, जो लोग ऑप्शन नंबर डी बता रहे हो बहुत अच्छा, उनका राइट है, समझ गए ना। इस तरीके से भी क्वेश्चन को हल कर सकते हो यदि आपको डाउट हो रहा है तो। चलिए ऐसे कंफर्म है तो वही टिक करना जो कंफर्म रहेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन स्क्रीन पे आ गया, आलोक का विलोम शब्द निम्नलिखित में से कौन सा होगा। देखिए आलोक शब्द है, इसका विलोम शब्द क्या कहते हैं, ऑप्शन नंबर ए है अनुलोम, ऑप्शन नंबर बी है अवनति, ऑप्शन नंबर सी अंधकार, ऑप्शन नंबर डी है प्राचीन। देखिए आलोक है जी, याद रखिएगा। तो चलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखिए आलोक शब्द का विलोम शब्द क्या हो जाएगा दोस्तों, वो हो जाएगा अंधकार। आलोक का मतलब होता है कि प्रकाश, ठीक है, क्या होता है, प्रकाश होता है, तो इसका विलोम शब्द क्या हो जाएगा, अंधकार हो जाएगा। ये आलोक है ना, ये प्रकाश का पर्यायवाची शब्द होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर दस की ओर। देखिए क्वेश्चन नंबर दस कहता है निम्नलिखित में कौन सा संयुक्त व्यंजक का उदाहरण है। देखिए संयुक्त व्यंजक व्यंजन का उदाहरण कौन सा है, ऑप्शन नंबर ए है अण न, बी है ट्वर्गी न न, और सी है स मुधनी स, और डी है छत्र। कौन सा होगा जल्दी से बताइए। तो संयुक्त व्यंजन चुनना है दोस्तों।
रेनुआ हूँ रेनुआ हूँ बार पड़ता
तो चलिए देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों। संयुक्त व्यंजक का उदाहरण वो होता है छत्र, ठीक है। छत्र को हम लोग क्या कहते हैं, संयुक्त व्यंजक कहते हैं, याद रखिएगा।
मामू हो गए
चलिए आप सभी लोग संयुक्त व्यंजक, स्वर व्यंजन, ठीक है, स्वर, स्वर होता है ना, स्वर, स्वर संधि में अलग अलग होता है, स्वर होता है। व्यंजन कौन कौन सा हो जाएगा मालूम है, व्यंजन में भी अलग अलग टाइप्स के होते हैं, ठीक है। तो उस व्यंजन को भी पढ़ लीजिए, जैसे क से लेकर पूरा, ठीक है, क ख ग जो होता है ना वो किसको क्या कहते हैं, व्यंजन कहते हैं। और आ ई यू ए ये सब क्या होता है, स्वर होता है। तो इन दोनों में भी अलग अलग होता है, जैसे ए, स्वर में भी अलग अलग होता है। इसी तरीके से आपको संयुक्त में है, संयुक्त व्यंजन है, पढ़ना है आगे। चलिए उसका भी हम लोग डीपली जानेंगे आगे वाले वीडियो में। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन कहता है सही वर्तनी वाला शब्द चयन कीजिए। सही वर्तनी वाला शब्द यानी कि ऐतिहासिक जो है वो कौन सा सही लिखा हुआ है। ऑप्शन नंबर ए है ऐतिहासिक, ऑप्शन बी है ऐतिहासिक, ऑप्शन नंबर सी है ऐतिहासिक, ऑप्शन नंबर डी है ऐतिहासिक। कौन सा राइट लिखा हुआ है दोस्तों? आपको वर्तनी में से एगो रहेगा ही रहेगा शुद्ध वर्तनी चुनने के लिए।
तू लेनी हो प्याज तू लेनी है।
चलिए बताइए जल्दी से राइट आंसर।
बढ़िया वाला धर गेलो। किरण कहाँ गेलो?
तो यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, हाँ जी, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, हाँ जी ऐतिहासिक हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी वाले का राइट है, हाँ जी बी राइट होगा। ऐतिहासिक कुछ इस तरीके से लिखा जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। इसी तरीके से क्वेश्चन पूछा जाएगा आपका एग्जाम में, तो तैयार रहना है। चलिए जी क्वेश्चन नंबर बारह कहता है घर आंगन किस समास का उदाहरण है। घर आंगन किस समास का उदाहरण है, जल्दी से बताइए। ऑप्शन नंबर ए है तत्पुरुष, ऑप्शन नंबर बी है द्वंद्व, ऑप्शन नंबर सी द्विगु, ऑप्शन नंबर डी है बहुव्रीहि।
गमछी
क्या होगा?
गार दी है जरी हमहू नहा
तो चलिए जी यहाँ पे देखिएगा आप सभी लोग, देखिए घर आंगन न है, घर आंगन है दोस्तों।
शैम्पू लोग
देखिए यहाँ पे जो मैं बताने वाला हूँ वो समझिएगा आप सभी लोग। घर और आंगन है ना, तो यहाँ पे देखिए जो डैश दिया हुआ है ना, इस डैश से आपको क्या समझना है मालूम है?
अरे ओकरा में ओकरा में ओकरा में
इस डैश से आपको समझना है कि ये कौन सा समास है, वो द्वंद्व समास है, ठीक है। द्वंद्व में क्या होता है, दोनों पद प्रधान होता है, ठीक है। और द्विगु में क्या होता है, द्विगु में, द्विगु में क्या होता है मालूम है, द्विगु में आगे वाला जो प्रथम पद होता है वो संख्यावाचक होता है, ठीक है। तो ये सभी को आपको ध्यान रखना है। और तत्पुरुष में आपको आ, क्या कहते हैं, कर्ता ने कर्म को करण से, यानी कि विभक्ति चिन्ह याद रखना है।
यही रखले रह ले।
बहुव्रीहि में तो जो एक होगा पूरा विश्व में एक ही होगा, उसको बहुव्रीहि में रखेंगे। तो इस तरीके से ट्रिक वगैरह है तो कुछ याद रखिएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी द्वंद्व समास।
चलिए जी, क्वेश्चन नंबर तेरह यहाँ पे कहता है साड़ी का बहुवचन क्या होगा? साड़ी का बहुवचन क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए साड़ियाँ, ऑप्शन नंबर बी साड़ियाँ, ऑप्शन नंबर सी है साड़ियों, ऑप्शन नंबर डी है साड़ियाँ। कौन सा वाला सही होगा जल्दी से बताइए। तो क्वेश्चन नंबर तेरह आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा।
चार बजे झंडा लगे तो।
तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, साड़ी का बहुवचन क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए साड़ियाँ, ठीक है। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए साड़ियाँ हो जाएगा जी, याद रखिएगा, ठीक है। हाँ जी, ऑप्शन नंबर ए वाले का राइट है, साड़ियाँ कुछ इस तरीके से ही लिखा जाता है, आप सभी लोग देख लो एक बार, ठीक है, ये वाला। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर फोर्टीन यहाँ पे कहता है, मैं भी यह जानता हूँ इस वाक्य में भी कौन सा निपात है। देखिए मैं भी यह जानता हूँ, इसमें से भी जो दिख रहा है रेड कलर से वो कौन सा निपात है? ऑप्शन नंबर ए स्वीकारात्मक निपात, ऑप्शन नंबर बी नकारात्मक निपात, ऑप्शन नंबर सी है निषेधात्मक निपात और ऑप्शन नंबर डी बलदायक निपात। कौन सा निपात होगा?
तो को दे तो जरा।
तो चलिए जी, हाँ मिलाते चलिएगा सभी लोग, सभी लोग मिलाइएगा। जो भी होगा दोस्तों वो कौन सा निपात होगा मालूम है? वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बलदायक निपात, ठीक है। जो डी बता रहे हैं ना उनका राइट है जी, बलदायक निपात। इस तरह के क्वेश्चन आपको फंसाने के लिए एक दो रहेगा तो आपको फंसना नहीं है, याद रखिए भी जो हो जाएगा इसमें बलदायक निपात हो जाएगा। चलिए लास्ट क्वेश्चन 15 की ओर बढ़ते देखिए क्वेश्चन नंबर 15 कहता है निम्नलिखित में कौन सा शब्द सफल का विलोम नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सफल का विलोम नहीं है? ऑप्शन नंबर ए उत्तीर्ण, ऑप्शन नंबर बी विफल, ऑप्शन नंबर सी असफल, ऑप्शन नंबर डी निष्फल। कौन सा राइट होगा जल्दी से बताइए। लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, और साथ ही हम इस सेशन को एंड करेंगे इस क्वेश्चन के बाद। और आई होप आप सभी को मजा आ रहा होगा, तो प्लीज़ लाइक वाला बटन दबा देना, और अभी तक से शेयर नहीं किया तो यार शेयर तो बनता है। तो चलिए यहाँ पे इसका आंसर देखिए, सफल का विलोम शब्द नहीं है, यानी सफल का विलोम शब्द कहने का मतलब विफल, असफल, निष्फल। सफल का मतलब किसी भी काम को हमने अच्छे तरीके से कर लिया, विफल हो गया, असफल हुआ, निष्फल हुआ, ये तीनों क्या, तीनों का मतलब एक ही होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो हो जाएगा वो सफल का विलोम शब्द नहीं है, यानी कि पर्यायवाची शब्द होना चाहिए ना, तो सफल का उत्तीर्ण, यानी कि ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं जो। हाँ जी सभी लोग ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं, बहुत अच्छा जी, उनका राइट है, उत्तीर्ण ही हो जाएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही रखते हैं, और फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट सब्जेक्ट के साथ और भी भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। तो जय हिंद, जय भारत।